हेलो दोस्तों, आप सभी के लिए आज हम राजस्थान की बहुत ही अच्छी रेसिपी लेके आए वो है चूरमा। चूरमा तो आपने बहुत तरह का बना हुआ खाया होगा, लेकिन इस तरीके का बना हुआ चूरमा आपने कभी नहीं खाया होगा, हंड्रेड परसेंट मेरी गारंटी है। तो ये तो आज हम ना तो चीनी से बनाएँगे, ना बूरे से बनाएँगे, ना ही मिश्री से बनाएँगे, और इसे बनाएँगे पुराने ज़माने के तरीके से। हमारी जो दादी नानी बनाया करती ना, उसी तरीके से ये रेसिपी आप सभी के साथ शेयर करूँगी। और जो भी हम दूध और गुड़ से बनाएँगे बहुत ही ज़्यादा हेल्दी टेस्टी, और इस तरीके से बना हुआ चूरमे को हम एक महीने के लिए स्टोर भी कर सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों इस तरीके से बना हुआ चूरमा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो आप कोई से भी त्यौहार पे इसे बनाइए, उसके लिए आप रेसिपी को पूरा ज़रूर देखना। और रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर किया करें दोस्तों। सपोर्ट करने के कोई पैसे नहीं लगते दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी।
तो देखिए ये रेसिपी गेहूं के मोटे आटे से बनाई जाती है, लेकिन आज जो हम रोटी वाला बारीक वाला आटा है उसी से बना रहे हैं। तो ये इधर मैंने 400 ग्राम बारीक वाला आटा ले लिया है और यहाँ पे लिए मैंने 150 ग्राम सूजी। सूजी थोड़ी कम ज़्यादा भी ले सकते हो, लेकिन आपके पास अगर मोटा आटा है तो सूजी लेने की ज़रूरत नहीं है। और ये अगर आपके पास बारीक वाला आटा है तो सूजी ज़रूर डालें इसके अंदर। तो ये मोइन के लिए मैंने आधा कप देसी घी लिया है। दोनों आटे को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, फिर इसमें मोइन डाल देंगे और मोइन को अच्छे से हाथों से मिक्स कर देंगे इसके अंदर। फिर आज हम दूध से बना रहे हैं, तो ये मैंने गरम ठंडा दूध लिया है और दूध इसमें जितना लगेगा उतना हम डाल देंगे, पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं लेंगे यहाँ पे। तो थोड़ा-थोड़ा करके इसमें दूध डाल देंगे और इसका डो लगा लेंगे। तो दूध डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए इस तरीके से मेरा पूरा दूध लग गया है और इसको बस गूंथना नहीं है, बस पूरे आटे को मसल के इकट्ठा करना है हमें। तो इस तरीके से करेंगे तो हमारी बहुत ही ज़्यादा दानेदार ये चूरमा बनके तैयार होगा। अगर इसको गूंथ लेंगे तो फिर ये दानेदार नहीं बनेंगे लड्डू जो हम चूरमे के बनाएंगे जो। तो ये देखिए मैंने इसको गूंथा नहीं है, बस आटे को सारे को इकट्ठा कर लिया है। इकट्ठा करके आप चाहे तो इसे 10 मिनट रेस्ट के लिए भी रख सकते हो या डायरेक्ट भी बना सकते हो। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम मुठियाँ बनाएंगे इसकी, बहुत ज़्यादा मोटी भी नहीं बनाएंगे और बहुत पतली भी नहीं बनाएंगे, इस तरीके से बनाएंगे। देखिए मैंने कितनी बड़ी या कितनी छोटी बनाई है, इसी तरीके से बनाई है। इन्हीं की परफेक्ट सिकाई होती है। मोटी बनाएंगे तो सिकाई नहीं होगी, बारीक ज़्यादा बनाएंगे तो अंदर तक जल जाएंगे ये। तो इस तरीके से देखिए आटे की सारी मुठियाँ बना के तैयार कर लीजिए, पहले ही रख लीजिए तैयार करके। और इधर मैंने देसी घी गर्म होने के लिए रख दिया था और घी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम रखना है हमें।
पहली आंच को हमें लो मीडियम ही रखना है। जब इनकी सिकाई होने लग जाए तब थोड़े आप ज़्यादा बढ़ा सकते हो गैस को। तो ये देखिए जितनी मुठियाँ आई उतनी मैंने इसके अंदर कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। और इनको थोड़ी सी देर हमें बिल्कुल भी हिलाना नहीं है। थोड़ी सिकाई होने के बाद एक दो मिनट बाद में इनकी साइड चेंज कर देंगे। तो ये देखिए इस तरीके से साइड चेंज कर करके इनकी सिकाई करनी है बढ़िया से गोल्डन होने तक। और आँच को यहाँ पे हम कम रखेंगे तो अंदर तक अच्छे से सिकाई हो जाएगी। आँच को यहाँ पे हाई रखेंगे तो ये बाहर से तो सिकाई हो जाएगी लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो ये देखिए कम से कम मेरे को यहाँ पे सात से आठ मिनट लग गई है इन्हें फ्राई करते हुए और इनकी बढ़िया से गोल्डन कलर की सिकाई हो चुकी है। अब इन्हें निकाल लेंगे हम। तो इसी तरीके से हम सारी मुठियों को फ्राई करके निकाल लेंगे। तो मैं दूसरा बैच भी इसी के अंदर डाल देती हूँ और इन्हें भी बढ़िया से गोल्डन होने तक सिकाई करके निकाल लेंगे। तो ये देखिए दूसरे बैच की भी अच्छे से सिकाई हो चुकी है और इन्हें मैंने सारे चूरमे को फ्राई करके निकाल लिया है। फिर थोड़ा सा ठंडा होने देंगे तो ये ठंडा हो चुके हैं हल्के हल्के, हल्का सा गर्म अभी भी है और इन्हें तोड़ लेंगे सभी को। तोड़ के हम मिक्सी जार में डाल देंगे। अगर आपके पास मिक्सी ना हो तो अमान दस्ते में भी इसे कूट सकते हो, कूट के फिर छान लीजिए बड़ी छन्नी से। तो मिक्सी जार में डाल कर पीसेंगे तो इसे छानने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमें। तो इस तरीके से देखिए दरदरा ही पीसना है, बिल्कुल बारीक नहीं पीसना है, एकदम दाने दाने से इसके रहने चाहिए। और इसी में मैं तीन इलायची डाल दूँगी, ये अच्छे से पीस भी जाएगी इसके अंदर। अगर आपके पास पाउडर हो तो पाउडर को आप बाद में डालें। मेरे पास साबुत इलायची थी तो मैंने इसी के अंदर डाल दिया है। तो ये देखिए मैंने सारा चूरमा पीस के एक बड़े बर्तन के अंदर, परात के अंदर निकाल लिया है। और इधर उसी कढ़ाई के अंदर हम तीन चम्मच देसी घी डाल देंगे। और पहले अपने मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स लेके इन्हें हल्का सा फ्राई कर लीजिए, यानी रोस्ट कर लीजिए हल्का सा एक मिनट के लिए। तो ऐसे करने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा चूरमे में। और थोड़ी सी मैंने किशमिश भी ली है, इन्हीं को भी ऐसे ही फ्राई करके निकाल लेंगे। और यहाँ पे जितना हमारा आटा था उतना मैंने लिया है गुड़। गुड़ को मैंने चाकू से बारीक बारीक काट लिया है ताकि इसमें जो गंदगी होगी वो भी निकल जाएगी चाकू से काटने से। और इसमें मैंने कढ़ाई में पहले से ही दो बड़ी चम्मच घी की और डाल दी थी।
और यहाँ पे आँच को हमें बिल्कुल लो रखनी है और गुड़ मेल्ट होता है तब तक ही पकाना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो हमारे लड्डू कड़क बनेंगे फिर ज़्यादा पका लेंगे तो। तो इधर ये हमारे ड्राई फ्रूट्स भी मैंने चूरमे के अंदर डाल दिए हैं सारे। अगर आपके पास इलायची पाउडर है तो इलायची पाउडर यहाँ पे डाल दीजिए, अगर मेरे पास साबुत थी तो मैंने पहले ही डाल दी। अब जो गुड़ हमने मेल्ट कर लिया था वो इसके अंदर हम डाल देंगे। तो इस तरीके से देखिए घी डालने से गुड़ बिल्कुल भी कढ़ाई के नहीं चिपका है, पूरा गुड़ आसानी से निकल जाता है। तो इसे आ, अब बने हुए चूरमे के अंदर हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले हम इसी चम्मच से ही कर लेंगे, नहीं ज़्यादा गर्म में हम हाथ से नहीं करेंगे। तो ये देखिए अब चम्मच से करते करते ठंडा होने लग गया हल्का सा। तो ये अभी हल्का हल्का गर्म है, तो इस तरीके से हाथ से मसल मसल के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे तो गुड़ बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा। इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि हमने ये गुड़ का बनाया चूरमा। तो ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया हाथों से मसल मसल के। तो इसके लड्डू तो बन रहे हैं इस तरीके से, लेकिन ये थोड़े से हार्ड हो जाएंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा अगर घी और डाल देंगे तो बिल्कुल भी हार्ड नहीं होंगे, एकदम सॉफ्ट बने रहेंगे ये लड्डू। तो यहाँ पे मैंने आधा कप देसी घी को गरम करके लिया है। अगर हम ऊपर से थोड़ा सा घी गरम करके और डाल देते हैं तो अच्छे लड्डू तो बनेंगे और बिल्कुल सॉफ्ट भी रहेंगे लड्डू, बिल्कुल भी टाइट नहीं होंगे। तो ये देखिए इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट लड्डू बन के तैयार है। और आप चाहे तो थोड़े छोटे बड़े अपने हिसाब से भी बना सकते हो, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं बनाए, बहुत मोटे भी नहीं बनाए, मीडियम साइज़ रखी है इनकी। तो इस साइज़ के बने हुए लड्डू बहुत ही अच्छे दिखते हैं और लगते हैं। तो आप चाहे अपनी पसंद से बना लीजिए छोटे बड़े तो, लेकिन इस साइज़ से बहुत ही अच्छे दिखते हैं ये लड्डू। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने सारे लड्डू बना के तैयार कर लूँगी। तो ये मैंने सारे चूरमे के लड्डू बना के तैयार कर लिए हैं दोस्तों। तो ये लीजिए दोस्तों हमारे गुड़ से बना हुआ चूरमे के लड्डू तैयार है। और ये राजस्थान की बहुत ही पुरानी रेसिपी है और ये रेसिपी मैंने सीधी राजस्थान से शेयर की है आप सभी के लिए। हमारी दादी नानी इसी तरीके से बनाया करती थी पहले और एक महीने के लिए स्टोर भी कर लिया करते थे और कई दिनों तक इन्हें खाते थे। ये बहुत ही हेल्दी भी होते हैं, इस तरीके से बने हुए लड्डू गुणकारी भी होते हैं और सभी को बहुत ही पसंद आने वाली रेसिपी है। तो इस अष्टमी पे माता रानी के प्रसाद के लिए ये लड्डू आप ज़रूर बनाइए या बच्चों को खाना खिलाए तब उनके लिए भी बनाइए, सभी को बहुत ही पसंद आएंगे ये चूरमे के लड्डू।
और दोस्तों, आपने वीडियो में देखा बहुत ही आसान तरीका है इन्हें बनाने का, तो आप सभी इसे ज़रूर बनाएं। अगर आप बना रहे हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए दिल से धन्यवाद। टेक केयर। मिलते हैं फिर अगली ऐसी एक नई रेसिपी के साथ।